दोस्तों, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Jan Sandesh Times और मैं वंशिका। दिल्ली आबकारी नीति मामले में करीब छह महीने बाद सुप्रीम कोर्ट से मिली जमानत पर जेल से बाहर आए दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया है। केजरीवाल ने रविवार को आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि दो दिन बाद वे मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने जा रहे हैं। जब तक जनता मुझे चुनकर दोबारा सीट पर नहीं भेजेगी, मैं मुख्यमंत्री की कुर्सी पर नहीं बैठूंगा। यह फैसला भले ही सभी को सरप्राइज लग रहा हो, लेकिन ये उनकी सोची समझी रणनीति का हिस्सा है। केजरीवाल ने एक इस्तीफे से कई सियासी निशाने साधने का बड़ा दांव चला है, लेकिन देखना होगा कि ये फैसला क्या उनके लिए सियासी नैरेटिव सेट कर पाएगा। भ्रष्टाचार के खिलाफ खड़े हुए अन्ना आंदोलन से आम आदमी पार्टी निकली है। अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी के लोग खुद को ईमानदार बताते रहते हैं। ऐसे में दिल्ली शराब नीति मामले को लेकर बीजेपी नेता लगातार आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल की छवि पर सवालिया निशान खड़े कर रही थी और केजरीवाल का इस्तीफा मांग रही थी। अरविंद केजरीवाल ने कहा, मेरे पास मेरी ईमानदारी के अलावा और कुछ भी नहीं है। मेरे बैंक खाते खाली हैं। मैं आयकर विभाग के कमिश्नर की नौकरी छोड़कर झोपड़ी में रहने गया था। मेरे अंदर देश की सेवा करने का जुनून था। मुझे ना पद का लालच है और ना ही दौलत का लालच है। मेरे अंदर देश और समाज की सेवा करने का जुनून है। मैं जनता से पूछने आया हूं कि आप केजरीवाल को ईमानदार मानते हैं या गुनहगार मानते हैं। अब जब तक दिल्ली की जनता अपने फैसला नहीं सुना देती है, तब तक मैं सीएम की कुर्सी पर नहीं बैठूंगा। इस तरह आम आदमी पार्टी अपनी ईमानदारी की छवि वाले नैरेटिव को सेट करने का प्लान बनाया है। सुप्रीम कोर्ट की शर्त है कि अरविंद केजरीवाल को जमानत दी गई है, वह अपने दफ्तर या सचिवालय नहीं जा सकते। वह उन्हीं फाइलों पर साइन कर सकते हैं जिनका आगे अप्रूवल के लिए उपराज्यपाल को भेजी जानी है। इस तरह केजरीवाल को अभी दिल्ली में अपनी मन मुताबिक और आज़ादी के साथ काम करने की बहुत ज़्यादा आज़ादी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा नहीं दी गई है। ऐसे में केजरीवाल इस्तीफा और विधानसभा भंग करने की कोशिश कर जल्द चुनाव करवाना चाहते हैं। केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली का विधानसभा चुनाव अगले साल फरवरी में कराने की बजाय इसी साल नवंबर में करा दिया जाना चाहिए। उन्होंने मांग करते हुए कहा कि दिल्ली में चुनाव फरवरी 2025 की बजाय नवंबर 2024 में कराया जाए। केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली का विधानसभा चुनाव अगले साल फरवरी में कराए के बजाय इसी साल नवंबर में कराना चाहिए। महाराष्ट्र के चुनाव के साथ ही कराया जाए। आम आदमी पार्टी को अपना फायदा होने की उम्मीद दिखाई दे रही है। केजरीवाल के साथ साथ मनीष सिसोदिया ने भी अब चुनाव तक कोई पद न लेने का निर्णय किया है। इस तरह बीजेपी को भी अब नए सिया से रणनीति बनानी पड़ेगी, क्योंकि वह अभी तक 2025 के लिहाज से चुनाव की प्लानिंग कर रहे थे। केजरीवाल अब महाराष्ट्र और झारखंड के सियासी तपिश के साथ दिल्ली का चुनाव कराना चाहते हैं। तब बीजेपी महाराष्ट्र जैसे राज्य में उलझी रहेगी और दिल्ली विधानसभा चुनाव उस तरह फोकस नहीं कर पाएगी। इसका सियासी फायदा आम आदमी पार्टी को मिलेगा। केजरीवाल को यह लग रहा है कि उनके इस्तीफे से जनता के बीच एक अच्छा मैसेज जाएगा, जिसका लाभ उन्हें और आम आदमी पार्टी को मिलेगा। कोर्ट से जमानत मिलने के बाद अरविंद केजरीवाल ने खुद ही इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया है। कोर्ट से जमानत मिलने के बाद अरविंद केजरीवाल ने खुद ही इस्तीफे की पेशकश कर बीजेपी के साथ साथ कांग्रेस को भी हैरत में डाल दिया है। केजरीवाल ऐसे समय जेल से बाहर आए हैं जब हरियाणा में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं। आम आदमी पार्टी ने हरियाणा विधानसभा चुनाव में सभी नब्बे सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं। केजरीवाल खुद हरियाणा से आते हैं। ऐसे में सीएम पद से इस्तीफा देने के बाद केजरीवाल हरियाणा की जनता के बीच भी ये मैसेज देंगे कि आम आदमी पार्टी दूसरों से अलग है और केजरीवाल का पद का लालच नहीं है। भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं तो इसका फैसला जनता की अदालत में होगा। अब देखना ये होगा कि दिल्ली में विधानसभा चुनाव कब होते हैं और अरविंद केजरीवाल के इस्तीफे का असर आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल को हरियाणा की जनता और दिल्ली की जनता की तरफ से कितना फायदा अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी को मिलता है। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। ऐसी और तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Jan Sandesh Times.